MENTORS 36 के आपके इस चैनल पर। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं परीक्षा में आने वाले अत्यंत महत्वपूर्ण मुहावरे। अगर आपने इन मुहावरों को आज कर लिया तो आप समझ जाइए कि एग्जाम में इनमें से कोई ना कोई प्रश्न तो जरूर आएगा और आपके मार्क्स को ये करेगा सुनिश्चित। तो अगर आज के इन मुहावरों को अगर आप कर लेते हैं और सीख लेते हैं तो आपके परीक्षा में एक से दो मार्क्स हो जाएंगे बिल्कुल मुफ्त। तो चलिए शुरू करते हैं और कंप्लीट करते हैं आज के इन मुहावरों को। आज हम करेंगे 20 मुहावरे, तो वीडियो को एंड तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला मुहावरा है आंखों का तारा। आंखों का तारा मतलब बहुत अधिक प्यारा। आंखों का तारा मतलब बहुत अधिक प्यारा। अगला, आंखें बिछाना। आंखें बिछाना, इसका अर्थ है इंतजार करना। आंखें बिछाना, आपने गानों में सुना होगा कि आंखें बिछाई बैठी थी, लाइक कि इंतजार कर रही थी। आंखों में धूल झोंकना। आंखों में धूल झोंकना, आपने सुना होगा कहते हुए कि तुमने तो मेरी आंखों में धूल झोंक दी। इसका अर्थ धोखा दे देना। इसका अर्थ क्या है? धोखा दे देना। अगला मुहावरा, आग बबूला होना। आग बबूला होना मतलब अत्यधिक क्रोध करना, अत्यधिक क्रोध करना। अगला, आस्तीन का सांप होना। आस्तीन का सांप होना, इसका अर्थ है कपटी मित्र या फिर कपटी होना। आस्तीन का सांप होना अर्थात कपटी मित्र। आसमान टूट पड़ना, अरे मुझ पे तो आसमान टूट पड़ा, अर्थ अचानक मुसीबत आ जाना, अचानक बहुत सारी मुसीबत एक साथ आ जाना। आसमान पर दिमाग होना। आसमान पर दिमाग होना अर्थात अहंकारी होना। आजकल इसका दिमाग तो आसमान पर चढ़ गया है। ईंट का जवाब पत्थर से देना अर्थात करारा जवाब देना, अर्थात करारा जवाब देना। ईंट से ईंट बजाना। ईंट से ईंट बजाना अर्थात ध्वस्त कर देना, बिल्कुल ध्वस्त कर देना। पांडवों ने कौरवों की ईंट से ईंट बजा दी। उल्टे छुरे से मूंढना। उल्टे छुरे से मूंढना मतलब उल्टे छुरे से ही काम कर दिया, अर्थात ठग लेना, अर्थात ठग लेना। उल्टे छुरे से मूंढना अर्थात ठग लेना। उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, अरे तुम तो मुझे जानते नहीं, मैं तो उड़ती चिड़िया के पंख गिन लेता हूं, अर्थात अत्यंत चतुर होना, अर्थात अत्यंत चतुर होना।
ऊंट के मुंह में जीरा, ऊंट के मुंह में जीरा अर्थात अधिक खुराक वाले को कम देना, अधिक खुराक वाले को कम देना। अरे यह मुझे क्या दे रहे हो, यह तो ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। ओखली में सर देना, ओखली में सिर देना अर्थात जानबूझकर मुसीबत मोल ले लेना, जबरदस्ती मुसीबत मोल ली। औंधी खोपड़ी का होना, औंधी खोपड़ी का होना अर्थात बेवकूफ होना। औंधी खोपड़ी का होना मतलब बेवकूफ होना। अरे ओ औंधी खोपड़ी के क्यों परेशान कर रहा है। कलेजे पर पत्थर रखना, कलेजे पर पत्थर रखना अर्थात दिल को मजबूत करना, दिल को मजबूत करना। पिता ने कलेजे पर पत्थर रखकर अपनी बेटी की विदाई करी। कलेजा मुंह को आना, कलेजा मुंह को आ गया अर्थात घबरा जाना, डर जाना। काठ का उल्लू होना, काठ लकड़ी का उल्लू होना अर्थात मूर्ख होना। काठ का उल्लू होना मतलब मूर्ख होना। कुएं में बांस डालना, कुएं में बांस डालना मतलब क्या हुआ? कुएं में बांस डालने का मतलब है बहुत ज्यादा खोजबीन करना, बहुत ज्यादा खोजबीन करना। कलेजा फटना, कलेजा फट जाना, कलेजा फट जाना अर्थात बहुत ज्यादा दुखी होना कि उसका तो कलेजा ही फट गया। इस सिचुएशन में या इस दुविधा में उसका कलेजा ही फट सा गया। खटाई में पड़ना, खटाई में पड़ना अर्थात व्यवधान आ जाना, खटाई में पड़ना अर्थात व्यवधान आ जाना, मतलब कोई ना कोई गड़बड़ी हो जाना। तो यही थे आज के 20 मुहावरे। अर्थात आशा है कि आपने सभी अच्छे से कर लिए होंगे। अब एक बार दोबारा शुरू से करते हैं, देखते हैं क्या क्या आप इसको सीख चुके हैं। Let us do one revision. तो चलिए, पहला है आंखों का तारा अर्थात बहुत प्यारा। आंखें बिछाना बिल्कुल सही। इंतजार करना, आंखों में धूल झोंकना, धोखा दे देना, आग बबूला होना अर्थात अत्यधिक क्रोधित होना, आस्तीन का सांप होना, कपटी मित्र, आसमान टूट पड़ना मतलब अचानक मुसीबत आ जाना, आसमान पर दिमाग होना अर्थात अहंकारी होना, ईंट का जवाब पत्थर से देना, करारा जवाब देना, ईंट से ईंट बजाना, ध्वस्त कर देना, उल्टे छुरे से मूंढ़ना, ठग लेना, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, अत्यंत चतुर होना, ऊंट के मुंह में जीरा होना अर्थात अधिक खुराक वाले को कम देना, ओखली में सिर देना, जान बूझकर मुसीबत मोल लेना, औंधी खोपड़ी का होना, बेवकूफ होना, कलेजे पर पत्थर रखना, दिल मजबूत करना, कलेजा मुंह को आना, घबरा जाना, काठ का उल्लू होना, बहुत अधिक मूर्ख होना, कुएं में बांस डालना, बहुत खोजबीन करना, कलेजा फटना, दुखी होना, खटाई में पड़ना अर्थात व्यवधान आ जाना। तो ये थे दोस्तों आज के 20 मुहावरे। कैसे लगे? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो जरूर लाइक करें, और अगर आपने इसको सीख लिया है तो आगे आने वाली वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही आपको रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी और ऐसे ही आपकी प्रिपरेशन में मिलती रहेगी एक नई मोड़ हर रोज। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करते हैं, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल के साथ बने के, रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।